नमस्ता, मैं धार्मी ज्याना, पता दिन चल रहा कि इसका मिजाज की साल में हैं, वो पार्टी जो देश की सब्सक्राइप पूरानी पार्टी है, जिसकी स्थापना 1885 में, आज से 136 साल पहले, 28. दिसंबर पुरूई थी, जिसने देश को गांधी, सरदार, नहरू जैसे ने पगरण भाजपा के हिंदूों के प्रति किये गए कारियों का है, या फिर लगुमति के और प्यार का कॉंग्रेस का नतीजा है, अभी अभी पांच राज्यों में चुना हुए है, पश्चि मंगाल, आसाम, केरल, कॉंडी, केल, तमिल नाडू, वहाँ तमिल नाडू की डि भाउनगर जिल्ला युवक कोंग्रेस प्रमुक और साथिसाथ भाउनगर जिल्ला पंचायत के सदस्य बल्देवभाई सोलंकी और साथिसाथ हमरे साथ जूड़े है मुंबई से वरिष्ट पत्रगार भी, पर हम पहले बल्देवभाई सोलंकी से पूछना चाहेंगे, वह अपने शेत्र में अच्छा वर्चस्व रखते हैं, उनका काम भी ऐसा है, और सही माइने में कहीं, तो वह एक लुगा है, तो वह जानते हैं कि आगे का समय क्या है और क्या बदलाव लाना चाहते हैं, अबल्दोबे आपका स्वागत है हमारी चैनल में, जी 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 वाला ज लाओंगा, कि अभी जो पाच राज्यों में चुना हुए थे, उसमें भाजबा को तो ज्यादा सफलता नहीं मिली, किन्तु राहुल गांदी ने केरल पर अपना फोकस किया था, और प्रियंका गांदी ने अपना आसाम में फोकस किया था, फिर भी सफलता नहीं मिली, एसा के साथ कंग्रेस पाल्टी जो है अपने विचारदारा के साथ हमेशा देश्च को जीवन रखने के लिए देश्की विचारदार और संस्कूरूति को जिवन्त रखने के लिए हमेशा देश में सुनाव लड़ती है। पार्थिय जिनका पार्टी कैसे भी करी कैसे बंदारेनी की बात हो, सविधान की बात हो, काइदे की बात हो, तो तोड मरोड कर सिफ सत्ता हासिल करने चाहती है। कि बात कर रहे हैं, एक देश की तरह से जा रहा है, किस और जा रहा है, वो सभी नवा हिवा पेडियो को देखना होगा। साथी साथ आपने बहुत अच्छी बात की कि राजकारण होना चाहिए, पर अभी तो धर्म के नाम पर राजकारण हो रहा है। और जो एकता है हमारे देश की, हमारा जो कॉंस्टिट्यूशन है, हमारा जो लक्तंत्र है, वो भी किसी ना किसी रूप में बिखरता नजर आ रहा है। मैं आपको दूसरा यहा पूछना चाहता हूँ, कि जैसे तमिलनाडू में सिर्फ DMK के सहयोगी के रूप में कॉंग्रेस जीती है, दूसरी जगह अपना जादू नहीं चला पाई, किन्तु मुझे ऐसा लगता है और यसी बात भी चल रही है, कि क्या कॉंग्रेस में राश् चलती है, तो बारतिया चंता पार्ट की चीप राजनिती के तोर पे चलती है, हम सभी राष्टे नेत्रूत्व हो, गुजरत का बड़ा नेत्रूत्व हो या छोटे से छोटा कार्य करो, सभी को राहुल गांदी जी पर भरोजा है, राहुल जी ने अभी इस कोवीड की महाम अभी कतित बात है, वो एक दोर था जब मादवसी सोलंकी भी 150 से ज्यादा गुजरत में सीट लिया करते थे, किन्तु अभी के अभी के देखे तो पंजाब है, 36 गड़ है, महराष्ट्र है, ऐसे राज्यों में कॉंग्रेस शासन में है, और बहुत कम राज्यों में मुख्य अभी कि अभी कम हो रही है, या फिर भाजपा जो नारा लगाती है कि कॉंग्रेस मुक्त भारत उस तरफ स्थिती जा रही है. मैं आपको बता दू, 2012 सीलेके 2017 तब 53 MLS थे गुजरत में, अभी आप देखलो, 2017 में जो चुना हुआ तो असी तक पहुचने को आ गये थे जैसे भी करके भारतिय जन्ता पार्टी तोर जोड और पैसे के जोर्प से जितने MLA जे उनको करिदने की बात करती है कहीं पे उनको दबाव बनाती है ऐसे लेके भारतिय जन्ता पार्टी में कॉंग्रेस के जारा सभियों को लेके जाती है तो कॉंग्रेस मुट भारत की बात करने वाली भारतिय जन्ता पार्टी अभी गुजरात में ही देख लो कि कॉंग्रेस यूक्त बाजपा हो गई है हमें तो इस बात की खुशी है कि भारतिय जिन्ता पार्टि में हमारे जो सही नीक ते हो गए है और इस सथा के मातक में जो लोग घुसे हुए है उनको सही माहिने में देश की सही एडियोजी और कॉंग्रेस की एडियोजी समझाने में सफल हो आपने सही का कि अभी जो पेटा चुना हुए थे विदायक के उसमें भी एसा देखा गया था पक्ष पल्टा बहुत देखा गया था और लोग एसा कह रहे हैं कि सामधाम दंड बेद अपने कार्यकरताओं को कह दिया है उनके महा महिमों ने कुछ भी करो पर परिणाम लाओ इसलिए यह सा नजारा देखनों को मिला था पर आप क्या सोच रहे हैं कि 2022 की चुटनी गुजरात में आ रही है विदान सभा की तो क्या बदलाव आएगा और कहा तक कॉंग्रेस पहुचेगी तीन आकड़ों में पहुच सकती है आप तीन अंको की बात कर रहे हो मैं आपको बताना चाहता हूँ कम से कम 130 से 140 सीटे गुजरात में 2022 में कॉंग्रेस लाके सत्ता बिठाएंगी और लोगों के लिए काम करेंगी और लोगों का काम करेंगी क्योंकि लोग्षाई की बात हो तो लोग्षाई की इस महिने में की जाती है कि पब्लिक के लिए होना चाहिए सत्ता पब्लिक के थ्रू होना चाहिए तो अभी आप देखिए कोई भी रस्ते पे जाये तो कई भी पुलिस्टिशन के बार मास के लिए पाउती बकरनी के पहुमत से सत्ता में बिटाएंगे और गुजरात का अब सही माहिने में हीत हो ऐसी बात करेंगे अभी जो 2022 की चुनावाएगी आपको क्या लगता है जो आमाजमी पार्टी है वो आई है साथ साथ NCP भी अपना जोर दीरे दीरे बढ़ा रही है तो क्या यह पार्टी है जो बाहर से आई है उसके यह सा लोग कह रहे हैं और मुझे भी एसा लगता है कि जो गाव है गाव में जो किसान की किसान की मतबेंक है कोंग्रेस के प्रती वो आमाजमी पार्टी तोड़ेगी पहले तो मैं बता दूँ कि आमाजमी पार्टी जो है ओ बुझरात मे भार्थीय जनता पार्टी की बीटी में आपने जहां भी देखा होगा एक पर्टिकुलर विश्तार में कि वहीं पे भी आमाजमी पार्टी का जोर आया है यहां पर कि भारतिय जंदा पार्टी से लोग नाराज है मैं सभी माएंले में मानुक्ति की हाál मादमी फार्टी लोगों के लिए अई है यह नहीं अभी भाजपा का आरे सेस बजरंग दल इसा सब कुछ इसी शाखाय चलती रहती है और उसी के वज़े से उनको वोट भी अच्छे मिल जाते हैं आपका कॉंग्रेस का भी सेवा दल है तो आपको क्या लगता है वो फ्रेक्टर काम करेगा इस बार हमारे सबी दल जो है एने सबी आई वो यूआ कॉंग्रेस वो महिला कॉंग्रेस वो बड़ी कॉंग्रेस है सेवा दल है सबी एक जूट होके इस विजारदारा के खिलाप लग रहे हमें कोई सत्का चाहिए इसी बात नहीं है लेकिन जो देश के अंदर नपरत की राजनिती च चाहता है उसको हम बेर विक्र करके देश के सही माइने में इस चाहते हैं तो वही बात करेंगे मेरा आखरी सवाल आपको यह है कि 2022 के चुनाओं में आपकी पार्टी बहुमत से गुजरात में सरकार बनाती है तो आपका पहला मकसद क्या होगा क्या करना चाहेंगे आप 2022 के अंदर चुना होता है और हमारे जो मेनों फेश्टों रहते हैं उस सभी शेत्रों के अंदर के मजदूरों को अपना हख मिले महिलाओं को रक्षण मिले योगों को आगे लाने की बात हो चोटे और मज्यम उज्योकों को आगे लाने के साथ साथ पूरे गुजरात को हम एक साथ जोड़के विकास की और और सही माहिने में एकता की और भायचारे की बाहर लाने की बात करेंगे आप हमारे साथ जूडे बल्दे ऊपाई आपका बहुत बहुत धन्यवाद और हम हमारे साथ जो मुंबई से वरिष्ट पत्रकार जूडे है उससे साथ बाथ करेंगे धन्यवाद आपका आपका स्वागत है सतिश भे हमारी चैनल में जन्याद कर्वे में आपको यह पहले पूछना चाहता हूँ अभी की परिस्तिति देखके कि आपको ऐसा लग रहा है कि कॉंग्रेस पतन की ओर है या फिर कॉंग्रेस मुक्त भारत जो बीजेपी नारा लगाती रहती है उस तरब जा रही है कि कर्विक मैं ऐसा कहूंगा कोंग्रेस पतन की ओर तो नहीं है लेकिन कोंग्रेस दिशाहीन हो गई है इसके पहले जैसे कि अपने कहा कि इतने पूरा नी सब्सक्राइश की पार्टी है उस समय जो कॉंग्रेस पे दिगत देता हो था जिनके पास एक विजन था और देश चलाने के साथ साथ में प्रजा का भी वह मानस पड़ सकते थी लेकिन अभी जो भी कॉंग्रेस पे जो दिगत देता है या अभी तो कोई है ही नहीं जैसे कि अभी इस सबसे आकिर में गुलाम नभी आजाद का हम नाम ले सकते हैं जिसका अभी कार्जेस अबाद अभी कॉंग्रेस पे कोई नेशा ही नहीं है जिशा ही नहीं हो गई है आप गुद्रात के देखो तो हादी करके जो है वो भी कुछ तेशा नहीं है हाला कि कॉंग्रेस तो उसको बड़ी जुम्मेदारी दे दिये युवावर्भ को आगे लाना अच्छा है लेकिन उनके अ से बड़े दिता नहीं है कि जो आने वाली पीडी या तो आप्स को कोई मार्व दर्शन कर सके सुनिया जानी जी के नेश्रुतों में भी जो जबी राजीव गंदी जी का हुआ इंसिट और वादिया सुनिया गांदी जी उबर आई तो देश को अधियर्दी समझे चाहिए से खास करके कॉंग्रेस के देटाओं को कहां तक सिफ आप एक ही उंगली यानि गांदी परिवार की उंगली पकड़कर ही चलेगे आप राहुल गादी देखो मैं मानता हूँ थोड़े में चोड़ है उनका कहीं ना कहीं लेकिन प्रजा ने और खास करके वीजेपी ने इस के ब्रदार मंतिका भी कहीं ना कहीं में बंद रहा है तो कॉंग्रेस को मार्क दर्शन करने के लिए जोड़री नहीं है कि अभी गांदी परिवार का ही है आखो और दूसरी पार्टी है ता कॉंग्रेस पे कुछ सक्षम हुआ सकते लेता है जिनको अगर आगे पूरी आजा यह तो कि पहले की कॉंग्रेस थी वह भी कॉंग्रेस ही थी वहाँ भी नेता होते थे पर वह नेता बहुत अलग होते थे वह नेता थे उसके आज पड़ए में भी आता है हमारे देश की जो शिक्षा है उसमें भी उसका समाविश किया है तो फिर इतना क्या फरक आ गया पह जिसका अभी आपने जिक्रत किया हमारे जवालार पंडिक तैरू जो देश के प्रदान मंत्री पहले बने तबे लुक्ते मौलोनाजाद और उसके कौमी एकलास भी थी अभी जो कॉंग्रेस हो गई इसके को लगुमती कौम की कॉंग्रेस ही बोला जाती है यह सबसे बड़ा अहुं उद्धा है पहले कि जो कॉंग्रेस देश की कॉंग्रेस देता हूँ पूरा प्रजा को साथ लेके चलते हैं मैं अपने बात की उसमें बात दोरा देता हूँ अभी बीजेपी हिंदुत्वा काड़ खेल रही है तो क्या उससे ही यह सब दिक्कते आ रहे हैं इसको क् है कहा लगुमती के लिए काम करती है कौक्रेस ज्यादा तो लगुमती के लिए को किक्रते है तो जो हिंदु लोग है वह यह सोते हैं कि हमरे लिए काम नहीं कर दी वो काड़ी खेल रहा है इस के बारे मैं जया की," क्योंकि बीजेटी जो है पहले से हिंदुत्व का मुद्दा उचाज रही है और वह हिंदुत्व का काड़ ही हमेशा हुप चुनाओं के प्रचार दो रहे हम खेलते हैं चाहे राम मंदिरों हिंदु का हो यह कुल की मुद्दा है वीजेटी एक भी इसे मोके नहीं चोड़ती है कि वह यह कट्रवादी पहिंदुत्वा है हाला कि जैसे हम महारास्त्रों में भी शीर्षेना की हिंदुत्व का ही काड़ केल रही है शीर्षेना और विजेटी पीचा इसी लिए अगले सरकार में पिस्टी में तालमें हुआ था अभी नहीं हो पाया है इसी यह चाहिए और दोत्री कॉंग्रेस के जो नेशा है उनमें खुद में भी आपक्त तमन्वाई लिए हर किसी को अपनी ही इसी को बात दोरानी है या अपना ही पल्लू मजबुत करना है यह मारास्त्रों हो गुद्रात हो अर्यानाथ आमिन नाडू या कई पर भी हो आज अभी ऐसा नही और रहे हैं और साथ ही साथ अभी के चुनाव हमने देखे तबिलाडू के रल पश्चिम बंगाल पॉंडू चेरिया सामके तो वहां के चुनाव हुए और जो रिजल्ट आया उसके बाद सब को लग रहा है कि जो प्रादेशिक पार्टिया है राज्य की उसका दब-दबा तो कायम रह रहा है तो उसी की वज़े से क्या यह स्थिती हो रही है कॉंग्रेस की प्रादेशिक पक्सों के देखो खास करके जो विदाल सबा या तो फिर नगर पालिका पालिका का चुनाव में महत्वा रहता है तो कि वहां जो ग्रामिय विस्ता रहता है या तो शहरी विस्तारों में इतना प्रादेशिक पस नहीं सफल होते हैं लेकिन ग्रामिय विस्ता रहे वहां उनके वजूद पकड़ होती है कोंग्रेस के पहले जो पाया के कारे करते वो आज उनसे विमूफ हो गए है और प्रादेशिक पसो आज आप देखो तो जेते विला जी की टोप की जेते रहे नहीं प्रादेशिक पस पूरे इंडिया में फेला है हाला कि बारत को छोड़के आप विदेश में कहीं पर भी कि दो ही फक्स रेटे सक्तादारी और विफक्स यहां पर तो हर एक बंद आप प्रादेशिक पक्स करती है तो इसी की वज़ाते कोंग्रेस को ज़रूर तकलिफ होती है कोंग्रेस उनके साथ सालमेल नहीं कर पाती है और जैसे कि पहले की में इने कहा आपने भी कहा है कि हर जो कोंग्रेस इनेता है वो अपना सिया सती जो अपने राज है राजने की नहीं शोड़ना जाता है तो प्रादेशिक पक्षों के साथों सालमें नहीं कर पाते हैं परिस्तिति देख्के 2022 में भी चुनःवा रहे है गुजरत में भी चुनावे साथ इसाथ उतराखंड हिमाचल पर अब शुना वाले है तो आप क्या सोच रहे हैं और क्या करना चाहिए कॉंग्रेस को सही माइने में क्योंकि एसी दिक्कत आ गया है कि राश्ट्रिय नेतरुत्वक की भी कमी महसूस हो रही है तो इस आलात में एक पत्रकार की दरश्टिय से आप क्या देख रहे हैं? देखो मैं एक पत्रकार की दरश्टिय से अगर बात करना चाहू तो कॉंग्रेस को अपनी जो एजेंडा है वो नए सेरे से शुरू करना पड़ेगा क्योंकि आज अभी जो विकास का मुद्धा बीजेटी लेके गुम रही है अज किसी को उसमें भी इंद्रस्ट नहीं है ये कोरोना काल में सभी को पता चल गया है कि कौन सी पार्टी अपनी पिस्टे राज्कियर उट्ली चेक रही है लेकिन कॉंग्रेस को अगर आने वाले जैसे कि अब्देगार 2022 का या तो भी रगले चुनाओं की तैयर ही करनी है तो सबसे पहले उनको आया के जो उनके कारिय करता है और जो भी फुक्स छोड़के गए है जिनके उनको काफे जरूरत है और वो ऐसे नहीं है कि काके पक्षांतर का मुद्धा है हर पार्टी को नड़ता है लेकिन सबसे ज़्यदा के लिए उसके खामियानी पुगत दी पड़ी है आज वीजेटे में देखो तो सबसे ज़्यदा कॉंग्रेस से ही उसमें आये है और सथा लेके बैटे है तो कॉंग्रेस को परिवर्तन के तौल पे अपने को आपको सबसे पहले एक नए एजेंडा पाया के काड़े कर और जो नेसार की उनको जरूरत है जो मार्ट दर्शन कर पाए उनके जरूरत है देते कि शरत पावार का फॉक्ष है एंपी तो मारण से काई है उकादेश की प कारे करताओं पे जोड़े और एजुकेशनी तीम प्रियर्क गांधी वड़ेरा से काकी उमीद दे है कोंग्रेसी कारे करताओं कि अगर वो चुनाओं में वैदानी जंग में खुद उत्रे और उनके पास जो अच्छी टीम है और टीम वर्क जो मार्टेशन कर पाए आज ट सब्सक्राइब को देखे वोट दे जाते हैं पार्टे को नहीं सही है मैं आपको आखिर में यह सवल पूछना चाहूंगा कि जो 2022 में चुनावार है मैं प्रोपर गुजरात से हूं तो मैं गुजरात की बात रखना चाहूंगा उसमें एक दोर था कि मादवसी सोलंग की 150 के उपर ले आते थे पर अभी CR पार्टी लेसा के रहे उनका स्टेटमेंट था जब वो आये थे नए प्रदेश अध्यक्ष बने थे तब कि 122 से 222 समझी तेंगे या फिर 180 तक पहुचेंगे पर आपको क्या लगता है कि क्या नतीजा आ सकता है अभी से तैयारी तो शुरू ह हो चुकी है आप क्या देख रहे हैं कि देखिए को रोना काल में लोगों ने काफी जुस लोगों को दुख्यत हुई है चाहे कोई भी पार्टी की हो और गुदरात का तो इतियास रहा है उत्यास को बोलू जार्विक तो घृत्यास ही दोराता है कि कि लिए पीजे पीजे आपको मिल गई जो कि केद्रिवाल का वो जो विजे सर्गस दिखला था मैंने देखा था पहली दखे इस्ती अवुद्पुर्वन सर्गस दिखले थी कि जिनकी नोज दिली में बैटे हुए नेता को भी लेनी पड़े यभी जो पिछला विजास सभा का चुना हुआ हुआ समाला था वड़ा प्रदान नौमोगी महाँ पे किटी दखे आटे गई थी लेकिन मेरे क्याल से अगर कॉंग्रेस अपना जोर दे और जो मुद्ध उनका है उसे बढ़के नहीं और आपस के जो मतबेद बुलके तालमेल हो के चुनाओ पे एक एंग्रिस करे तो डेपिदि उनका इस नमासों नहीं रखता हूं आपने शंकरसी की बात की तो मुझे याद आ गया तो अभी तो वो शंकरसी अभी कोंग्रेस से थोड़े रूठे रूठे से नजर आ रहे है बीच में उन्होंने राहुल गांधी को गुजारिश भी की थी कि अगर बुलाएंगे तो व आपके सामने हैं और वो चिट्पिनेटर वर भी गए थी लेकिन अभी जो हालार्त ऐसे है कि उनका कुछ इतना महत्वा नहीं रहता है तो मुझे नहीं लगता है कि शंकरती वागेला कॉंग्रेस में रहे या ना रहे उससे कुछ फरक है अपने बेटे हैं कुल भी हो नहीं कर सकते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि उससे कोई फर्क बने हां लेकिन जो एजुकेटर यंश्टर से और जिनको री पोलिटिक्स में इंद्रस है तो इनी मर्दी लोगों को लेकर आगे कॉंग्रेस को चलना चाहिए ना कि आजी पटेल फेक्टर भी फेल हो गया है पार्टीदार को मनाने के लिए उनको लाए लेकिन वो कुछ नहीं कर पाए तो ऐसे हाला ने कॉंग्रेस की कि अगर हर एक जो सेप्स में बुलता हूं तो उनको एक एक सेप्स चुन-चुनकर और उनको ख़्यान रखके आगे आना चाहिए सब्सक्राइब के लिए तो हर लोगों को कही ना कही अपनी जोगी स्थानिक सरकार या केंदर सरकार की और नफरत है नफरत मैं बूल रहा हूं शब्सा इसलिए कि को हर गर में किती ना किसिन अपने सब्सक्राइब को खोया आई या उन्होंने कोरोनकार में कहीं ना कहीं इसेट हुई है तो जरूरी है कि जो भी कुछ आए सांत्वा ना दिखे उनके लिए काम करें ना किसे वोट लेने के लिए पर वहाँ मेरे सवालों का सिलसीला आप खत्म हो चुका है आप हमारे साथ जुड़े हमारे साथ बात की उसके बदल हम आपका धन्यवात करते हैं झाल झाल झाल, झाल